सबसे पहले आप सभी मेंबर भाईयों ने जो हमें भारी बहुमत से जीत दिलाएं उसके लिए सभी मेंबर को बहुत बहुत धन्यवाद एक मारस्द से नया रेट लागू हो रहा है तब से यूनियन के द्वारा हाजरी कार्ट सभी सु्टिंग, सेटिंग, लाइट, सब को यूनियन के द्वारा फ्री दिया जाएगा और जहां भी हजरिकार्ट नहीं मिलेगा वहां कोई भी मेंबर चाहे लाइट, स्पोर्ट, सेटिंग, कोई भी काम नहीं करेगा अगर हमारी एक्टा तूट गई तो कंट्रेक्टर लोग राज करेंगे जो कि 200-400 में काम कराएंगे उसके बाद भी पेमेंट नहीं देंगे हमें हमारा हक चाहिए हमारा अगर हक मिलेगा तो हम कोई भी सुटिंग बन नहीं करेंगे और 12 गंटे के बाद अगर प्रोडूसर को काम कराना है तो यूनिटी चेंज करना चाहिए करज़त से, नायगाउ से, दैसर से, मीरा रोड से, सब जगर से एकका डेल डाया सारे क्राफ्ट को मिलता है केवल हमारे वर्करों के लिए क्यूं नहीं जो भी ये लोग हमारे यूनिटी के खिलाप काम कर रहे हैं और यूनिटी कितनी बनामिया कर रहे हैं से हमाई आएं क्योंकि इनको हार पचनी रही है और इनको काम अच्छा नहीं होना चाहिए ऐसा होता है और आज तक आज तक इन्हों अपने किसी भी मेंबर भाई को एवाड नहीं दिया हम अपने हर डिपार्ट के मेंबरों को भी अवाड से सम्मानित करेंगे लोगों को भी पता चले ना कि हमारे बच्चे भी इतने परसेंटेज लाते हैं लोगों को लगता होगा कि कारपेंटर, लाइट, मैंन, स्पोर्ड, वो हैं इनके बच्चे क्या पढ़ेंगे हम वो भी दिखाएंगे लोगों को बाई कुछ गल्ती हुआ होगा तो माप करना मुझे ज्यादा भासर देने आता लेकिन आप लोग को देखते हुए जोस में जो भी बोला गलत बोला सही बोला धन्यवाद हमारे फुराने लीडर तीस साल से बोलते हैं कि हम तीस साल से यूनियन के लीडर हैं पंदर साल के लीडर हैं लेकिन कभी किसी ने हाप सी विक्ष्टा नहीं चालू करा पाया हमने आप लोग के सहयोग से करजत में भी हाप सी विक्ष्टा चलवाया और खाना भी चालू करवा आप लोग के सायोग से अभी लड़ता रहा हूँ और लड़ता रहूँगा जब तक जान है कभी भी तुम लोग का सिन्य जुकाऊँगा अगर मैं चाता तो जैसे पहले के लोग पैसे ले करके चुप बैट जाते थे मैं भी बोल देता भाई पहले से एक का डेर नहीं चालू एक खाना नहीं चालू तो मैं क्यों लड़ू लेकिन मुझे मुझे लोगोंने चुना है चेंजिंग करने के लिए तो मैं चेंज इंडेस्टी करके ही जाऊँगा जब जुनियार्टीस को डेली मिल सकता मैला कलाकार को मिल सकता है फाइटर को मिल सकता तो हमें यो नहीं हम भी डेली वेजियोस है डेली 2-2 और 12 गंटा 15 गंटा 16 गंटा सुटिंग हम किसी भी कीमत पे नहीं होने देंगे हमसे जो हमारे विर्योदी हो हमसे लड़े लेकिन जब यूनियन की सानकी बात आवे तो उस समय तो मेरा साथ दो यार जब हमने स्ट्राइक किया था उसके बाद भी कुछ लोग गए उनके साथ क्या किया जाए आप लोग बताओ अपना हक लड़ने के लिए मुझे लेके आए और मैं कितना बड़ा भी आदमी रहेगा उनके हक के लिए लड़ूँगा ही लड़ूँगा हमारे लोगों में छमता है हम कुछ भी कर सकते हैं लेकिन बड़े लोग जाडू नहीं लगा सकते बड़े लोग चाय नहीं पिला सकते हमारे में से कोई आर डेरेक्टर पोडूसर बन सकता है मिजुशन बन सकता है राइटर बन सकता है और हैं भी जरूत पड़ेगा तो हम अक करते हैं कि हम आपके हिसाब से करेंगे कोई भी लेटर वाजी से कोई पोडूसर कोई आड डिरेक्टर पैसा नहीं देता उसके लिए हमें दम दिखाना ही पड़ेगा नमस्कार पहले दोसको कर दोसके लिए हमें परिवर्तन किया है ओ थोड़ी सी आप लोगों को दिमाग मेड़ा लोग बोलते हैं संजु ने क्या किया इनकी नई कमिटी ने क्या क्या तो उसकी मैं बता तो मितुन दादा ने एक लाग रिटार्मेंट बढ़ाया था लेकिन देत का नहीं बढ़ाया थ में अपर फर मन्च पर यह बोले थां इक लाग रिटार्में बढ़ाऊंका देद के बारे में लेकिन हमने देत वालों को भी एक लाग दिया पहले दोझई का साध्य ना जाए तो उनको कोई बेनुट नहीं देता खाली एक लड़की के दिया ज़िता था निय्म था कि ही द पुरानी कमेटी ने एक करोड तिरपन लाग रिटार्मेंट दिया, हमने दो साल में एक करोड नवासी लाग दिया हूं, उन्होंने अठारा साल में एक करोड तिरपन, हम दो साल में एक करोड नवासी लाग रुपया रिटार्मेंट दिया हूं, 24,66,43,789 रुपिया पुरानी कमेटी हमारे पास छोड़के गई थी कभी बोलते हैं 43 करोड दो छोड़के गया कभी बोलते हैं 32 करोड दो छोड़के दिया जो भी चाहिए मैंने पोश्टर द्वारा लिखित दिया हूँ अगर 24 करोड से जादा छोड़के दिया हैं तो जो बोलेगे हर जंगवा और उसको हमने 25 करोड 8,42 किया हूँ इंट्रेस्ट से ही यूनियन चलती है और चलती रहेगी कोई अपने घर से मैं हूँ या कोई अपने घर से नहीं लाएगा जो इंट्रेस्ट आएगा जो लोगों का मेंबर नया कार्ड बनेगा जो चंदा बढ़ेगा उसी से यूनियन चलती है उसी से बच्चों के पड़ाई दी आते हैं मेडिकल दी जाती है सारे सुविदा उसी से दी जाती है मैं आप लोगों से हाद जोड़ के बोलता हूँ कि जब भी यूनियन बंद काम करे किसी के बहकावे में जाकर के कोई काम मत करो जोag र सब्सक्राइब हमारे अपाहीज हो चुके हैं काम करने लाक नहीं है आपका ही भाई हमारा भाई भाई जो यूनियन के साथ रहा है आज यू काम करने की स्थिति में नहीं है उसको हजार उपया महिना पेंशन हम लोग चालू कर रहे हैं फरवरी से लखी ड्रादो आरा बारा वर वारा लोगों का 2-2 लाग का मेडिक लिम किया जयागा इसी मन्च पे अभी 2-2 लाग का मेडिक लिम 12 लोग का किया जया जया जयागा बां चुषटांदर में पांच सुविधा है उयक पहले खालीी बोला जाता है आथ हैं हां ईडवासे कमेटी बनाएंगे कोई बना नहीं था मैं चाहता हूं कि आप लोग की समती रहा तो जैसे महेजबड जी रजा मूराज जी इम्तियाज जी और जो भी मानिद अच्छे लोग बैठे हैं जो हमारी हमारी हमारा साथ दे सकते हैं खुल करके ऐसे लोग को लेकर के इडवाइजर कमेटी बनाना चाहता हूं क्या आप लोग की समती है जो भी गल्पियां हो गया उसके लिए सभी से माफी चाहता हूं धन्यवाद अच्छी बात है कि यहाँ पर आज पोडूसर एस्योशन के अध्याच हमारे मीटिंग के अध्याच है हमारे वरकरों की हमारे मेंबरों की असुगिदाय क्या है उससपे साहद अगर इनके रहते हुए हम आप लोग के सहयोप से इनसे भूलेंगे तो हमारी अच्छी मैसेज जाएगा और साहद वो मानेंगे क्योंकि हमारी demand producer लोगों से ही रहता है और जहां तक अंदा आजा है मैंने कि producer को support करते ही है लेकिन बीच के जो बीचवलिये लोग हैं उनके कारा हमें तकलीफ होता है और मैं मानी टिपी अगरवाल जी मिटिंग के अध्यर से अन्रोथ करूँगा कि हमारे payment में जो बीचवलि चैलेंज करता हूं आके साबित कर दें उसके बाद दूसरे दिन मैं इंड़स्ट्री में चेहरा किसी को नहीं दिखाऊंगा सांदार आफिस आप लोग के बीच में 600 स्क्वार फिट से हटा करके साड़े 4000 स्क्वार फिट जिसमें सारे मेंबर सायोग हैं और सारे मेंबर उसके सेहर जा रहे हैं आज हमने वो करके दिखाया है में 149 लोगों ने रिटार्मेंट वड़ा था सारे 149 लोगों रिटार्मेंट दे दिया गया है कोई एक आदमी विरोधियों को बलता हूं एक आदमी लाके बता दे कि तुमने नहीं दिया और 2016 में मैंने 50 लोगों का घोसित किया था कि केवल 50 लोग का भरा दिया जागा फिर भी हमने 71 लोग को दिया हाँ साल में अगर 500 लोग बोलेंगे मुझे रिटार्मेंट दे दो तो मैं नहीं दूँगा क्योंकि अगर साल में 500 भरेंगे तो दो साल में जो मारे पास 22 करोड उपया हो खतम हो जाएगा तो जो लड़की के चुने हुए लोग को तुम निकाल देते हो कमिटी मेंबर को निकाल देता हूं तो मैं बता दे रहा हूं चुना हुआ लोग हो या कमिटी मेंबर हो मैं उस जो मेंबरों के अहित के बारे में सोचेगा मेंबरों की बुराई सोचेगा उसको हटाऊंगा और उसको हटाऊंगा जरूरत पढ़ेगा मैं अगर गलत कर रहा हूं तो मेरी कमिटी मुझे भी हटाएगी जो यूनियन के खिलाप काम करेगा तो चाहिए चुना रहे या कमिटी मेंबर उसको हटाऊंगा ही हटाऊंगा ताना साभी हूँ, भसमा सूर भी हूँ लेकिन किसके लिए ? जो मेरे मेंबरों का सोसर करेगा ऐसे आ अडरेक्टर, ऐसे कोमेड मालुक से ताना साही तरीके से अपना हक वसुलूंगा और उनके लिए भसमा सुर भी सावित होंगा लेकिन बीरोधियों के लिए और जो हमारे मेंबरों का सोसर करेगा उसके लिए क्या कोई भी जनरल सेकेटरी आवे चाहे मैं रहूं या कोई आवे क्या 6 करोड अलग बोल करके आप इस बैट जाएंगे तो यूनियन का पैसा ही कतम हो जाएगा अगर तुम इलेक्षिन हार गए 6 करोड देते यहां यूनियन में देते मैं अच्छा नहीं काम करता अगले बार मैं भी इलेक्शन हार था लेकिन मैं अगर मैं पता चला मुझे इलेक्शन हुआ हार गया तो मैं क्या चार करोड अलग देके बैटूंगा तो क्या आप लोग को मंजूर होएगा वो सारे छे करोड पहले लाके दे खुद सच्चे होए फिर मेरे उपर आरोफ लगाएंगे मुझे आज आप लोग को इतना बता रहा हूं कि आप लोग का इसी तरह सहयोग रहा आप लोग का इसी तरह सहयोग रहा तो कोई माई के लाल होए मुझे डरा नहीं सकता बहुत बड़ी बड़ी धंकिया आती है लेकिन मैं डरने वालो आप लोग अगर मेरे साथ खड़े हो ना तो तुम्हारा सोस्टाट करने दूँगा आप लोग के सामने सबसे पहले सीना खड़ा रहूंगा और हक के लिए प्यार से हमें जहां चाहिए जो जुका सकता है लेकिन हक लेने के लिए हम सीना तार के उनके खिलाब कड़े रहेंगे और जैहिन जैह माराश्ट मिटिंग के अध्याच एवन मंच पर उपस्थित सारे मानेवर एवन आतिथी एवन मजदूर यूनियन के सारे मेंबर भाईयों को 34 वार्चिक महस्तों की हार्दिक सुपकामना है पहले भी बताया था कि उन्होंने 24 करोड 64 लाग छोड़के गए थे आज 20 करोड 49 लाग है प्लस 9 करोड का हमने आफिस लिया है फनीचर के साथ इस साल हमने 2017 में मेंबरों का 53 करोड 50 लाग वरकर का पेमेंट आया जिसमें केवल सेटिंग का है लाइट स्पोर्ट का नहीं है इतना यह बोल सकता। कि पहले जो मंतली वालों को कम पेमेंट मिलता था ओ अभी नहीं मिलता पूरा पेमेंट तो मिलता है लेकिन इंचार लोको कमीशन देना पड़ता है वो भी मुझे पढ़ता है पहले इंचार जो वाँ पे हमारे हैं हमारी क्राप्ट का जो सोसर्ड कर उनको हमें सही करना इसके लिए 10-10 आदमी दोनों कमिटी से हमें हम लोग आपका स्वागत करते हैं और कमिटी में हम ले करके और दोनों क्राफ्ट का अलग से विजलेंस चलाना चाहते हैं हम डेली वेजेस बोले जाते हैं कि हम डेली वेजेस मेंबर हैं लेकिन डेली वेजेस हमें कभी भी पेमेंट नहीं मिलता हम अब दिखाएंगे अगर प्यार से मानगे तो ठीक है ने फिर दूसरा तरीका अपनाएंगे एक हमारा ही क्राप्ट है एड फिल्मों का 12.5% और साल की हमारी यूने ने लेकिन सारे क्राप्ट को खाना मिलता था एक हमारे ही क्राप्ट सेटिंग वरकर को खाना नहीं मिलता था जो की सबसे जादा मेनत हमारे सेटिंग वरकर करते हैं 12 गंटा 15 गंटा उनसे काम कराय जाता लेकिन दोपर में खाना और नास्ता नहीं दी ज सबसे ज्यादा सोषण करते हैं हमारे आड्रेक्टर 90% अच्छे है 90% आड्रेक्टर हमारा ही सोषण करके आज जल्दी हम लोग एक मोबाइल एप चालू कर रहे हैं उसके द्वारा हमारे सारे कंप्लेंस सारे जो भी गत्वी दिया है आप लोग को बताई जाएगी और जो भी कंप्लेंड होएगा ज्यादा तर मोबाइल एप द्वारा आपको दुचित की जाएगी और आपकी कंप्लेंड ली जाएगी और क्लियर भी की जाएगी आड्रेक्टर और इकुमेंट के खिला उनसे मैं रिक्विस्ट करूँगा अगर प्यार से माने तो ठीक है और सारे सेट पर एंबूलेंस चाहिए साप सफाई ग्रूप इंसोरेंस सेप्टी देथ होने पर किसी की देथ हो जाता है तो एक महिने के अंदर उसका देथ कंपेशन मिलना चाहिए और जो 16-16 गंटा 18 गंटा सुटिंग कराया जाता है वो बंद किया जाए 12 गंटा सुटिंग करवाया जाए अगर 16 गंटा काम कराया जाए उसका पेमेट तो मिले कनवेंज डेली मिलनी चाहिए एड फिल्म वालों का एक सेट खतम हो गया दिस्मेंटल के पहले पैसा अब लूँगा इतना हो सक रहा है जितनी मेरी समझ है उतनी मैं कोशिस कर रहा हूँ कि आप लोग का भाला कर सकूँ नई फैडेशन की टीम आई है आपको संबोधित करे और हमारे मेमान नाकपुर्ग वेलफेर के जो भी करिट समया जी जो लोग भी आए है और आपको संबोधित करेंगे और हम उससे कुछ गलतिया हुआ हो तो उसे माप करना धन्यवाद